हाय एवरीवन, स्वागत है एक और नए वीडियो पर। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Ahuja PA power amplifier के बारे में। जैसा कि बहुत सारे भाई लोग का हमारे पास कमेंट भी आ रहा था कि Ahuja का एक ऐसा एम्पलीफायर लेकर आइए ताकि हज़ार वाट का दो टॉप उस पर चला सके और बेस भी चला सके, जो कि सुपर साउंड क्वालिटी निकाल कर दे सके और वो एम्पलीफायर पीए एम्पलीफायर होना चाहिए। तो गाइस यार, आज की इस वीडियो में कंप्लीट Ahuja का एक पीए एम्पलीफायर लेकर आ गया हूँ, जो कि काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर है। तो गाइस यार, इस एम्पलीफायर के बारे में सारा कुछ डिटेल आप लोग को इस वीडियो में मालूम चलेगा कि कैसे आप लोग का Ahuja के एम्पलीफायर पे कनेक्शन करना होता है, कितने वाटेज के एम्पलीफायर पे कितना टॉप कनेक्शन हो जाएगा, बिल्कुल ही आप लोग को डाउट नहीं रहेगा। साथ ही गाइस, Ahuja का एम्पलीफायर लेने में कितना कॉस्टली प्राइस लग जाता है, जो कि Ahuja का 1500 वाटेज का एम्पलीफायर है, जो कि सुपर साउंड क्वालिटी निकाल कर देगा। तो गाइस यार, Ahuja का 1500 वाटेज का एम्पलीफायर का मार्केट में प्राइस कितना देखने को मिलेगा और कैसे इस पे टॉप चलाना है, कैसे इस पे बेस चलाना है, कितने वाटेज का इस पे टॉप चला सकते हैं, कितने वाटेज का बेस चला सकते हैं, सारा कुछ कनेक्शन डिटेल आप लोग को इसी वीडियो में मालूम चलेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं P S T J blog number one. अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप लोग को इसका यूजर आईडी स्क्रीन पर भी शो हो जाएगा। जो कि आप लोग के मन में साउंड सिस्टम से रिलेटिव जो भी सवाल है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम यानी मैसेज करके डायरेक्टली पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आप लोग को तुरंत ही मिल जाएगा, क्योंकि गाइस वहाँ पर मैं एक्टिव रहता हूँ। तो चलिए गाइस, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस यार, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Ahuja high wattage PA power amplifier के बारे में, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को SPA-15000 देखने को मिल जाएगा। गाइस यार, इस एम्पलीफायर का फ्रंट लुक आप लोग को कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा, जो कि Ahuja का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। और गाइस, इसका मॉडल नंबर आप लोग को SPA-15000 और यहाँ पर आप लोग को PA power amplifier देखने को मिल जाएगा। एक ग्रिल होल देखने को मिल जाएगा, जो कि इस ग्रिल होल के माध्यम से इसमें एयर वेंटिलेशन आता जाता रहेगा, ताकि ये एम्पलीफायर हीटिंग प्रॉब्लम से बच सके और ये एम्पलीफायर चौबीसों घंटा रन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस एम्पलीफायर के अंदर आप लोग को एक फैन भी देखने को मिलेगा, जो कि 1500 वाटेज के एम्पलीफायर में Ahuja फैन भी देना चालू कर दिया है। गाइस यहाँ पर आप लोग को एक मास्टर वॉल्यूम नॉब देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप लोग को दो वे कंट्रोल वॉल्यूम नॉब देखने को मिल जाएगा, जो कि बेस कंट्रोल के लिए वॉल्यूम नॉब है ये, और ट्रेबल कंट्रोल के लिए वॉल्यूम नॉब देखने को मिल जाएगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को बहुत सारा लाइट इंडिकेट आउटपुट लेवल के लिए देखने को मिल जाएगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को एक स्विच देखने को मिल जाएगा, जो कि इस स्विच का सिलेक्शन यही है कि आप लोग इस स्विच को रेड की तरफ कर दीजिएगा हॉर्न के साइड, तो गाइस वहाँ पर आप लोग ड्राइवर यूनिट चला सकते हैं, जिसमें आप लोग का रेड कलर का बत्ती जलेगा। अगर आप लोग इसी स्विच को बॉक्स के आइकन के साइड कर दीजिएगा तो गाइस वहाँ पर ग्रीन कलर का बत्ती जलेगा, तो आप लोग समझिएगा कि ये मेरा एम्पलीफायर स्पीकर मोड में हो गया। तो गाइस यार इसमें आप लोग को दो मोड देखने को मिल जाता है, जो कि एक यहाँ पर आप लोग चला सकते हैं हॉर्न मोड में और एक चला सकते हैं आप लोग स्पीकर मोड में। गाइस यहाँ पर आप लोग को रीसेट का एक यहाँ पर बटन देखने को मिल जाएगा। अगर आपका एम्पलीफायर कभी ओवरलोड होता है तो इस स्विच को जैसे ही पुनः प्रेस कीजिएगा तो आपका एम्पलीफायर इजीली रन करना चालू कर देगा, जो कि ये काफ़ी बेस्ट फीचर है, जो कि Ahuja के सभी एम्पलीफायर में आप लोग को देखने को मिल जाता है। गाइस यहाँ पर आप लोग को एक फॉल्ट का रेड इंडिकेट देखने को मिल जाएगा, ओवरलोड का यहाँ पर येलो कलर का इंडिकेट देखने को मिल जाएगा और गाइस यहाँ पर टेम्परेचर का येलो कलर का इंडिकेट देखने को मिल जाएगा। यानी आपके एम्पलीफायर में कोई भी टेक्निकल फॉल्ट होता है या आपका ओवरलोड में एम्पलीफायर जाता है तो यहाँ पर आप लोग को लाइट इंडिकेट के द्वारा इजीली मालूम चल जाएगा। या आपका एम्पलीफायर ज़्यादा हीट भी होता है तो यहाँ पर टेम्परेचर येलो कलर का लाइट इंडिकेट जलेगा, तो आप लोग समझ सकते हैं कि मेरा एम्पलीफायर हीट ज़्यादा हो गया है। तो कुछ देर के लिए बंद करके आप लोग पुनः इसे चालू कर सकते हैं, जो कि कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को पावर ऑन ऑफ करने के लिए एक स्विच देखने को मिल जाएगा। जैसे ही स्विच को प्रेस कीजिएगा तो यहाँ पर आप लोग को ऑन इंडिकेट यहाँ पर रेड कलर का बत्ती देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यार ये Ahuja की तरफ से काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर है, जो कि पीए पावर एम्पलीफायर है। ये 1500 वाटेज का एम्पलीफायर है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इस पर लोड डालकर चलाया जाता है और बहुत सारे डीजे वाले भाई लोग इस पर लोड डालते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, जिसे हम इंडियन खल्ली भी बोलते हैं। इसका बैक पैनल आप लोग को कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा, जो कि इसके बैक पैनल पे यहाँ पर आप लोग को फ़ैन देखने को मिल जाएगा, जो कि फ़ैन काफ़ी तेज़ तरीके से काम करता है इस एम्पलीफायर को कूलिंग करने में। और गाइस यहाँ पर आप लोग को बैलेंस इनपुट करने के लिए एक्सएलआर का और जैक का यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आउटपुट के लिए आप लोग जैक का इस्तेमाल कर सकते हैं। गाइस यहाँ पर आप लोग को स्पीकर कनेक्शन के लिए टू ओम और फोर ओम का ही ऑप्शन मिलेगा, जो कि यहाँ पर आप लोग ड्राइवर यूनिट भी कनेक्शन कर सकते हैं, जिसका ऑप्शन आप लोग को सत्तर वोल्ट और सौ वोल्ट का भी मिल जाता है। यानी अगर आप लोग लाइन वाला आप लोग ड्राइवर यूनिट चलाना चाहेंगे तो इजीली आप लोग इस वाले एम्पलीफायर पर रन कर सकते हैं। गाइस यहाँ पर इसका पावर कोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यार इसका बैक पैनल कुछ आप लोग को इस टाइप से देखने को मिलेगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को ग्राउंड से एक स्विच देखने को मिलेगा। गाइस यार अगर आप लोग इस एम्पलीफायर को लाइव प्रोग्राम में यूज करते हैं तो इस स्विच को ऑन रखिएगा तो आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा, क्योंकि इस एम्पलीफायर से विसिल का कम चांस हो जाता है। इसके बैक पैनल पर भी आप लोग को Ahuja और SPA-15000 का मॉडल नंबर और इसका ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये बेस्ट है। चलिए गाइस बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट के बारे में। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर का पावर आउटपुट आप लोग को 1500 वाटेज आरएमएस में देखने को मिलेगा और 2000 वाटेज इसका मैक्स पावर देखने को मिलेगा। यानी ये कंपनी बोलती है कि 1500 वाटेज का एम्पलीफायर है, लेकिन आप लोग इस पर 2000 वाटेज तक लोड डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस एम्पलीफायर का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को 50 से 15000 हर्ट्ज देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी दूर तक इसका लाउडनेस आवाज़ सुनने को मिल जाएगा। इसमें आप लोग को स्पीकर कनेक्शन के लिए टू ओम और फोर ओम का ही ऑप्शन मिलेगा। साथ ही गाइस इसमें आप लोग को हॉर्न कनेक्शन के लिए सत्तर वोल्ट और सौ वोल्ट का ऑप्शन मिलेगा, जो कि लाइन ड्राइवर यूनिट वाला आप लोग हॉर्न इजीली कनेक्शन कर सकते हैं। इस एम्पलीफायर के पावर सप्लाई ऑपरेटिंग के बारे में बात करेंगे तो आप लोग इसमें एसी 220 वोल्ट से 240 वोल्ट के बीच डाल सकते हैं, जो कि 50 से 60 हर्ट्ज पे काम करेगा, जो कि काफ़ी ये बेस्ट है। Ahuja के लगभग सभी एम्पलीफायर में 220 वोल्ट से 240 वोल्ट के बीच का पावर देना होता है। अब गाइस हम बात कर लेते हैं कि इस एम्पलीफायर के लोड कैलकुलेशन के बारे में, फिर गाइस इसके प्राइस के ऊपर भी हम आएंगे। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर के लोड कैलकुलेशन के बारे में बात करेंगे तो आप लोग इस एम्पलीफायर पे अगर टू ओम पे ऑपरेट करना चाहते हैं, यानी दो टॉप चलाना चाहते हैं, तो इजीली आप लोग हज़ार हज़ार वाटेज के एक टॉप ले सकते हैं, जिसका इम्पिडेंस फोर ओम रहेगा। या गाइस आपके पास ग्यारह सौ वाटेज का भी टॉप रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इजीली आप लोग चला सकते हैं, जिसका इम्पिडेंस फोर ओम होना चाहिए। पंद्रह इंची का टॉप रहेगा, जो कि टू वे वाला आप लोग का टॉप लेना पड़ेगा, जिसके अंदर दो स्पीकर पंद्रह इंची के रहेंगे, जिसका इम्पिडेंस फोर ओम रहेगा। तो आप लोग हज़ार वाटेज या ग्यारह सौ वाटेज के बीच का टॉप लगा सकते हैं, जो कि दो टॉप इजीली चला सकते हैं। दोनों टॉप को आप लोग पैरेलल में कनेक्शन कीजिएगा, यानी दोनों टॉप का रेड वायर एक में और ब्लैक वायर एक में कनेक्शन कीजिएगा। तो गाइस यार यहाँ पर क्या हो जाएगा कि दोनों टॉप का पैरेलल में कनेक्शन होने के माध्यम से फोर ओम से डायरेक्टली हो जाएगा टू ओम और उसका वाटेज दो हज़ार वाटेज हो जाएगा। अगर आपका टॉप ग्यारह सौ वाटेज रहेगा तो बाईस सौ वाटेज हो जाएगा, तो इजीली ये बाईस सौ वाटेज का लोड ले लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि यह Ahuja का एम्पलीफायर है, काफ़ी ज़्यादा ताकतवर एम्पलीफायर है। इस पर हैवी से हैवी वाटेज का लोड दिया जाता है और ये एम्पलीफायर इजीली चलता भी है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन गाइस इस पर थोड़ा कम लोड डालिएगा, इसके मैक्सिमम लोड के द्वारा डालिएगा तो आप लोग का जो स्पीकर रहेगा टॉप का बिल्कुल ही प्रेशर के साथ बजेगा। तो गाइस यार इसका सिंपल सा कनेक्शन है कि आप लोग का जो दोनों टॉप का रेड वायर है उसको आप लोग को लगा देना है इसके बैक पैनल पे टू ओम पे, और जो इसका ब्लैक वायर है यानी माइनस वायर है उसको आप लोग को कॉमन पे लगा देना है यानी सी ओ एम पे। तो इस तरह से आप लोग Ahuja वाले एम्पलीफायर पे किसी भी हज़ार वाटेज का टॉप का कनेक्शन कर सकते हैं या Ahuja का भी टॉप का कनेक्शन कर सकते हैं, जो कि फोर ओम इम्पिडेंस का टॉप रहेगा और दो टॉप पैरेलल में कनेक्शन करने से टू ओम हो जाता है, जो कि हर वीडियो में आप लोग को बताने की कोशिश करते हैं। तो गाइस यार इस टाइप से आप लोग इस वाले एम्पलीफायर पे हज़ार से ग्यारह सौ वाटेज के बीच का दो टॉप इजीली टू ओम पे रन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर गाइस आप लोग इसे फोर ओम पे रन करना चाहते हैं तो फोर ओम पे आप लोग पंद्रह सौ वाटेज या सोलह सौ वाटेज के बीच का आप लोग का एक टॉप रहना चाहिए, जो कि फोर ओम इम्पिडेंस करेगा। तो इसका भी इसी तरह से कनेक्शन करना है कि एक टॉप का जो रेड वायर है उसको आप लोग को लगा देना है फोर ओम पे, और जो उसका माइनस वायर है यानी ब्लैक वायर है उसको कॉमन पे यानी सी ओ एम पे लगा देना है। अब गाइस हम बात करते हैं कि इस पे हम बेस कितने वाटेज का चला सकते हैं। तो गाइस यार अगर आप लोग के पास डुअल बेस है पंद्रह सौ वाटेज का या सिंगल बेस है नौ सौ वाटेज या साढ़े छः सौ वाटेज का, तो इजीली आप लोग इस पे फोर ओम इम्पिडेंस का करके चला सकते हैं, जो कि डुअल बेस फोर ओम इम्पिडेंस का होता है, या सिंगल बेस भी पैरेलल में कनेक्शन कीजिएगा तो फोर ओम इम्पिडेंस हो जाएगा। तो पंद्रह सौ वाटेज तक का आप लोग इस पे डुअल बेस इजीली चला सकते हैं, जो कि अठारह इंची का स्पीकर रहेगा, जिसका वॉइस कॉइल का साइज आप लोग को पाँच इंची या साढ़े चार इंची का देखने को मिलेगा। इससे ज़्यादा इंची का यूज कीजिएगा तो थोड़ा आपके एम्पलीफायर पे लोड पड़ेगा। तो गाइस यार अगर आप लोग पंद्रह सौ वाट का डुअल बेस यूज कीजिएगा तो सुपर आप लोग को पंच और वाइब्रेशन मिल जाएगा इस एम्पलीफायर के द्वारा और सुपर साउंड क्वालिटी मिल जाएगा। तो गाइस यार इस टाइप से आप लोग कनेक्शन करके इस पे दो टॉप चला सकते हैं और गाइस यार इस टाइप से कनेक्शन करके आप लोग इस पे डुअल बेस और सिंगल बेस भी चला सकते हैं, जो कि साढ़े छः सौ वाट का सिंगल बेस दो चलिएगा तो आप लोग को पंच और वाइब्रेशन काफ़ी सुपर क्वालिटी का मिल जाएगा। अगर आप लोग के पास पंद्रह सौ वाटेज का डुअल बेस है तो ईजिली चला सकते हैं। चलिए गाइस अब हम बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस के बारे में। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा, जो कि इतने प्राइस रेंज में आप लोग Ahuja का हाई वाटेज का पीए पावर एम्पलीफायर ले सकते हैं, जो कि ये पंद्रह सौ वाटेज का एम्पलीफायर है। अब गाइस यार बहुत सारे भाई लोग ये भी बोलेंगे कि इतना प्राइस रेंज में तो हम डुअल चैनल का तीन हज़ार और चार हज़ार वाटेज का एम्पलीफायर ले सकते हैं। तो इजीली गाइस आप लोग इतने प्राइस रेंज में Ahuja का ही एम्पलीफायर तीन हज़ार वाटेज और चार हज़ार वाटेज का ले सकते हैं। लेकिन गाइस जो पीए पावर एम्पलीफायर जो लोड ले लेता है और उसका लाइफ टाइम ज़्यादा होता है, इसलिए इसका प्राइस भी आप लोग को ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो गाइस यार इतने प्राइस रेंज में आप लोग इस वाले एम्पलीफायर को ले सकते हैं। हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका प्राइस हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार कम और ज़्यादा देखने को मिले। तो गाइस यार आप लोग वहाँ पर अपना मैनेज कीजिएगा, क्योंकि गाइस हर मार्केट में इसका प्राइस अलग अलग देखने को मिलता है। लेकिन गाइस ये Ahuja का एम्पलीफायर है तो थोड़ा कॉस्टली आता है, जो कि इतना ही प्राइस रेंज में आप लोग को मिल जाना चाहिए, जो कि इजीली मिल जाएगा। बाकी गाइस ये एम्पलीफायर कैसा है, अगर आप लोग इस एम्पलीफायर को यूज करते हैं, आप लोग इस एम्पलीफायर पे कितना लोड डालते हैं और कितना लोड डालना सही होगा, आप लोग अपना राय नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। दोस्तों I hope कि वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों अगर आपके भी मन में साउंड सिस्टम से रिलेटिव कोई भी सवाल है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, जिसका रिप्लाई आप लोग को अगले वीडियो में देखने को मिल जाएगा। या गाइस मुझे आप लोग इंस्टाग्राम पर भी डीएम करके पूछ सकते हैं। तो चलिए गाइस मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग नए टॉपिक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।